ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है सेहत और जिन्दगी हेल्द शो में और अब रुख करते हैं रसोई का रसोई सेग्मेंट में आज बताएंगे हेल्दी डिश के बारे में हेलो फूडीज में अन्तीमा चुहान वेलकम तुद शो जब हम फ्री बैठे होते हैं तो हमें लगता है हम कुछ खा लें लाइट सा तब हम लाइट के नाम पे या तो मेगी खाते हैं या तो जंक फूट खाते हैं पास्ता बर्गर रफी कुछ भी एक पैकिट बिस्कित चाय क के साथ कंप्लीट हम खा लेते हैं लेकिन आज मैं आपको कैसी रेस्पी शेयर करने जारी हूं जो हैल्दी भी है टेस्टी भी है सैलेड है अफकॉस सैलेड सुनके सबको लगता है बोरिंग सा ककरी टमाटर होगा बट ऐसा नहीं है आज मैं आपसे जो रेस्पी शेयर करी जो बहुत इंक्रेस्टिंग है बहुत यम्मी भी है और उसमें सारी वेजिटेबल्स और फूट्स आ जाएंगे सबसे पहले मैं आपको बताती हूं कि उसके लिए क्या क्या चाहिए होता है लेट से इंग्रेडियंट्स ये रैड कैप्सिकुम है ये ये येलो अगर नहीं म है ये मटर है जो मैने बॉल कर लिए है ये वाईनेपल तिन पाइनेपल है ये डाले हूं है ताकि इसमें थोड़ा शुगर निडनी होगी और काफी टाइम हम फ्रेश लाते है तो उसमें थोड़ा सा खटास होती है इसलिए मैं प्रेफर करूँगे कि सैलेड में आप टिन यह क्रीम है, अब मैयोनीज देल साथ है, यह तो यह भात अब शेयर महीं, जो लोग अब मेयोनीज को नहीं उचन्प हो… वह भी अफ दोड़ी सकते हैं, घाइ को पड़े को बांगे 2-3 गंठे लटका दे तो तो मे अब अब लाकश हो… यह थोड़ा पीनट है, एक बॉइल पेटेटो है, इसे भी हम छॉप्ड कर लेंगे, यह लैटर्स मैंने छॉप कर रखी है, यह भी हम लास्ट में आट करेंगे, करनिशिंग के लिए चैरी है, मैंने मिन्क लीव्स लें है, शुगर है, वन टी स्पून, और यह पाइट पेप आट को पसंद है, वह आप ले सकते हैं, जो नहीं पसंद है वह रिप्लेस कर सकते हैं, बड़ मैं चाते हूं कि जो खाने में हैं, यो बच्चे अकसर हमारे घरों में सबजा नहीं खाते हैं, इस सालेड के तूरू वह खा पाएंगे, अब मैं इसकी चॉपिंग कर रही हूं यह आप कैसे भी चॉप कर सकते हैं, एक मर्जी के कोईडि hands, तक रखते हैं वह यह लंगी सबके हूं कि अपले में डाक्रें में के अब समुपिना मैं कहुं है मैं सारी बेचीटेबल, बceğ से और टना क्रीए हूं, इसल Works, अ एलो कर रही ह growing당, जिसे नहीं आपके। गरू है जो बच्चों को काफी अट्रेक्ट करता है कि वो खा पाते हैं वरना वो कैप्सिकम से बड़ा दूर भागते हैं सब जानते हैं कि वेजटेबल हेल्थी होती है मैंने कहा ना फ्री टाइम जंग फूर्स अच्छी है कि हम यह सैलेड बना के खाएं वैसे आप कभी भी खा सकते हैं जरूर ही नहीं है कि आप फ्री टाइम में खाएं यह मैंने रैड और येलो कैप्सिकम और बैल पेपर अब मैं एपल को डाइस कर रही हूं यह भी मैं रफ्टी चॉप कर रही हूं मैंने हाफ हैपल लिया है अक्सर हम ऐसे सैलेड जो रेस्टोरेंट में जाते हैं तब ओर करते हैं कि बड़ा फैंसी सा होता है बड़ बहुत एजी होता है गर में बनाना अब मैं कैरट को चॉप कर रही हूं जैसा कि मैंने आपको कहा जैसे आपकी मर्जी आप डाइस करें बहुत फाइन चॉप करना चाते हैं कैसे भी मैं रफ्ली कर रही हूं सब बीन्स और कैरट को हम दो मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे माइक्रोवेव सेर्फ छोटे से बाउल में लेके एक स्पून पानी आड़ करके दो मिनट के लिए ताकि यह हार्ड ना हो अब मैं बीन्स को चॉप कर रही हूं आपको पसंद यह तो आप अवाइट कर सकते जैसा कि मैंने आपको कहा इसको दो मिनट के लिए मैं यह बीन्स है और एक एक स्पून मैंने पानी एड़ किया है और दो मिनट के लिए माइक्रो मोड पे ही माइक्रोवेव करने जा रही हूं चलिए इसको रखते है माइक्रोवेव करने जा रही हूं चलिए इसको रखते ह एक बाउल ले रही हूं बड़ा mixing bowl जिसमें कि मैं एक कप है यह फ्रेश क्रीम एड़ कर रही हूं उसके बाद यह 1 4th कप मैं mayonnaise जाल रही हूं आप हाफ भी डाल सकते हैं बढ़ मेरे साब से इनफ है तो मैं 1 4th ही एड़ कर रही हूं और जो कर्ड एड़ करते हैं वो कर्ड एड़ कर लो मैयोनी की जगे मैयोनी इसको आप रिप्लैस कर सकते हो पटाज कल मार्केट में एड़ लेवल है वन टेबल स्पून है यह सारी टी स्पून है यह मैं सॉल्ट एड़ कर रही हूं अभी शूगर आप एड़ कर सकते हैं अग अब इन सब को अच्छे से विस्क करेंगे अब मैं इसमें सबसे पहले पीज एड़ कर रही हूं जो मैंने बॉइल कर रखे हैं हलके से दो मिनट के लिए जैसे माइक्रोवेव करना ही ले लिए ये छोटे-छोटे तटे वे तिंट पाइनपल ये जो हमें चॉप किया था कैप अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हमारी सब्जियां जो हमने रखी थी माइक्रोवेव में दो मिनट के लिए वह हो गई है मैं वह भी लेक्के आती हूं इन्हें हम दो मिनट बार डालेंगे क्योंकि दरम है इसका तेस्ट खराब हो जाएगा जब तक मैं अनार के डाने मैं दाल रही हूं यह मैंने खाना फ्रूट की क्वेंटिटी और इसी फ्रूट को आप रिप्लेस कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकोर्डिंग मैं इसमे डाल रही हूं अब मैं यह ग्रेटेड सौरी चॉप्ड फाइनली डाइस्ट जूलियन्स किये है मैंने यह लेटेस यह मैं हाफ ले रही हूं आप नहीं डालना चाहते है तो मत डालो लेकिन मैंने कहा ना सैलेड में जितनी सब्जी और फ्रूट सो अतना अच्छा है और आप बिल्कुल ही पसंद नहीं करते तो आप अवाइड कर सकते हैं एक बार हम इसे अच्छे से स्टर देंगे मिक्स कर अब हम दो मिनट उसको ठंडा होने देंगे अपने बीन्स को और कैरेट को फिर हम इसमें एड करेंगे चलिए तो अब हमारा कैरेट और बीन्स भी ठंडा हो गया है यह मैं इसमें आड कर रही हूं कि काफी कलरफुल हो गया है अब मैं सब मिक्स कर रही हूं इसलिए सबसे लास्ट में मैं रॉस्टेड पीनट है जो मैंने तू मिनिट्स या त्री मिनिट्स जैसा भी हो डिपेंड करता है क्वेंटिटी पे विदाउट कुछ भी एड किये सिर्फ आप पीनट्स को माइक्रोवेव करके रोस्ट करके मै सबसे लास्ट में मैं इसलिए एड कर रही हूं ताकि एक क्रण्च आए अगर हम खाते वक्त ही एड कीजिएगा क्योंकि अगर फर्स पहले आप एड कर दोगे तो यह सोगी हो जाएंगे और इनका क्रण्च खत्म हो जाएगा रोस्टेट पीनट सबसे लास्ट में जब आप सर्फ कर रहे हो सालड को उस वक्त आप एड किजिए इसके साथ रोस्टेट पीनट के साथ एड करके और अच्छे से स्टर कर लूँगे तो अब हम इसे एक अच्छी से दिश में प्रेजेंट करते हैं जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा है आप इसे चिल भी सर्फ कर सकते हैं या एज इट इस जैसे आप खाना पसंद करते हैं या आपकर डिपेंड करता है मैं इसे गार्मिश कर रहे हूं चैरी रैड चैरी और मिंट लिवस के साथ तो आज के सेहत और जिंदगी बुलेटिन में बस इतना ही कल फिर हाजिर होंगे सेहत की नई नई बातों के साथ तब तक के लिए नमस्कार करते हैं